फ्रेंड्स, मैं हूँ रेनू और आज आपका gokul kitchen में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स।
फ्रेंड्स, मैं आज जा रही हूँ बाहर। आज साढ़े तीन महीने हो गए होंगे मुझे घर से बाहर निकले हुए, साढ़े तीन महीने से भी ज़्यादा हो गए हैं। जब से लॉकडाउन लगा है तब से मैंने घर से बाहर कदम भी नहीं रखा है। और आज मैं जा रही हूँ थोड़ा बाहर, कुछ बहुत ही ज़रूरी सामान लेना है इसलिए मैं जा रही हूँ। और क्या सामान लेने जा रही हूँ मैं लाने के बाद आपको ज़रूर दिखाऊँगी कि मैंने क्या लिया है। और ये मैं अपने घर से निकल चुकी हूँ अपने रूम से, और अभी मैं सीढ़ियों से नीचे उतर रही हूँ। और लिफ्ट है पर मैं लिफ्ट से नहीं जाना पसंद करती, मैं अक्सर सीढ़ियों से ही ऊपर नीचे जाना पसंद करती हूँ। और ये मैं आ गई अभी नीचे और मैं जाने वाली हूँ अपनी स्कूटी से, और मैं और मेरे हस्बैंड दोनों जा रहे हैं बाहर। तो जाकर और फिर ये रही मेरी सोसाइटी जहाँ मैं रहती हूँ। मैं थोड़ी बहुत झलकियाँ आपको दिखा देती हूँ, बाद में एक अच्छा सा ब्लॉग बनाऊँगी, अच्छा वीडियो बनाऊँगी, उसमें मैं सब कुछ अच्छे से दिखाऊँगी। और ये देखिए मैंने गेट से बाहर हम लोग आ गए हैं स्कूटी से। और ये मैं रास्ते के भी थोड़े बहुत दृश्य आपको दिखाते चलूँगी। और अभी लॉकडाउन है तो बाहर बिल्कुल सन्नाटा है, ऐसा मतलब बिल्कुल शोर नहीं है और बहुत ही शांति शांति ऐसा लग रहा है, कोई नहीं दिख रहा सड़क पे, बहुत मुश्किल से एक आध लोग दिख रहे हैं। और लॉकडाउन है तो सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जब बहुत ज़रूरी काम हो तभी आप लोग घर से बाहर निकलिए, नहीं तो घर में ही रहिए, क्योंकि अभी ये जो कोरोना वायरस का जो ख़तरा इतना ज़्यादा बढ़ गया है, आपको क्या बताऊँ। मैं जहाँ पर रहती हूँ वहाँ तो बहुत ही ज़्यादा है अभी, तो इसलिए हम लोग, मेरी पूरी फैमिली अभी हम लोग घर से बिल्कुल बाहर नहीं निकलते। सिर्फ मेरे हस्बैंड ड्यूटी जाने के लिए निकलते हैं, क्योंकि भाई ड्यूटी तो जाना ही पड़ेगा। और ये देखिए रास्ते में भी बहुत ही कम लोग दिख रहे हैं, सारी दुकानें बंद पड़ी हैं, कहीं कुछ भी नहीं खुला है, आप देख सकते हैं। और रास्ते में भी एक आध लोग कहीं कहीं दिख रहे हैं, नहीं तो पूरा रास्ता खाली है। और अभी आगे देखते हैं और भी मैं दिखा रही हूँ। और ये देखिए कितनी यहाँ पे बारिश बहुत हो रही है, उसकी वजह से पूरा हर तरफ हरियाली हरियाली ही दिख रही है, हर तरफ हरा भरा दिख रहा है, बहुत अच्छा भी लग रहा है। इतने दिनों बाद मैं बाहर निकली हूँ। और ये सामने में आप देख पा रहे होंगे बहुत बड़ी सी पहाड़ी है, और ये पहाड़ी बहुत बड़ी है, तो इसके ऊपर पूरी इतनी हरी हरी घास आप देख पा रहे होंगे, कितने कलर इतना अच्छा लग रहा है। बाहर का हवाएं बहुत अच्छी आ रही हैं, क्योंकि ये धूल और गाड़ियों की पीपी से तो बचे हुए हैं। और ये देखिए मैं पहुंच गई हूँ जहाँ पर मुझे लेना है सामान, और मैं अभी अंदर जाने वाली हूँ। और यहाँ भी बहुत अच्छे से लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कर रहे हैं और बार-बार अनाउंस भी हो रहा है कि आप दूरी बनाए रखें, आप दूरी बनाए रखें। बाहर भी वो आवाज़ आ रही है जो अंदर वो लोग बोल रहे हैं। और ये देखिए कितने अच्छे से ये लोग खड़े हैं जहाँ पे लाइन बनी हुई है वहीं पे। और मैं अभी वहाँ का बीच का अलाउड नहीं था रिकॉर्ड करना, इसलिए मैं वहाँ का नहीं दिखाई और मैं आ गई वापस अपनी सोसाइटी में। और सामान ज़्यादा था इसलिए मैंने बीच का कुछ रिकॉर्ड नहीं किया आते वक्त। और ये देखिए मैं आ गई हूँ अपनी सोसाइटी में, तो थोड़ा बहुत मैं और दिखा देती हूँ।
अभी यहाँ इतनी चहल पहल रहती थी मेरी सोसाइटी में छोटे छोटे बच्चे अक्सर खेलते रहते थे। अभी देखिए सब कुछ बंद पड़ा है। ये पीछे छोटा सा गार्डन है, सोसाइटी का ही मंदिर है। अभी सब कुछ बंद है, कुछ भी ओपन नहीं है, सब कुछ बंद किया हुआ है और बच्चे बिल्कुल दिखाई नहीं देते। और ये देखिए आ गई मैं अपने रूम के पास। अब मैं जा रही हूँ अपने ऊपर रूम में। फ्रेंड्स अगर और भी आपको ब्लॉग देखना हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, तो मैं आगे का भी ब्लॉग आपको ज़रूर दिखाऊंगी। और मैं आ गई अपने घर पे। और ये देखिए ये है मेरा हॉल। और मैं इसका भी बाकायदा एक अच्छा सा वीडियो बनाऊंगी जिसमें सब कुछ मैं अपना शेयर करने वाली हूँ और मैंने क्या क्या लिया मैं वो दिखाने वाली हूँ। ये देखिए मैंने का दलिया ये लिया है, पुष्टाहार एक दलिया है और दूसरा वाला जो देख पा रहे होंगे वो सादा दलिया है, गेहूँ का गेहूँ का दलिया है ये।
मैंने लिया ये पतंजलि।
और इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, मेरे बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद है। और ये आपको फोर्टी रुपीज़, ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मिलता है और ये है फोर्टी रुपीज़ का, ये देखिए। और ये दलिया का टेस्ट बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसमें पाँच छः अनाज मिले हुए होते हैं और सच में टेस्ट बहुत अमेजिंग होता है। और ये मैंने लिया है पावर बीटा और दलिया का मैं अलग से वीडियो बनाकर दिखाऊंगी कि कैसे उसे तैयार करना है। और ये पावर बीटा भी बहुत ही वन नाइन्टी सिक्स का है और बहुत ही टेस्टी लगता है। इसका टेस्ट मेरे बच्चों को बहुत ही पसंद है, बिल्कुल चॉकलेटी। और ये है अमृत रसायन, ये दूसरा वाला च्यवनप्राश मेरे बच्चे नहीं खाते हैं इसलिए मैं उनके लिए ये अमृत रसायन ही लेकर आती हूँ। और ये इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही ज़रूरी है। अगर बच्चे तीखा वाला नहीं खाते तो आप उसकी जगह ये अमृत रसायन ला कर दीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट है इसका और बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। और इसमें सारी बहुत सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। और फ्रेंड्स ये है पतंजलि का इंस्टेंट दलिया, ये गेहूं का दलिया है, ये इंस्टेंट है और ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है। इसमें आप इसमें सिर्फ आपको अलग से दूध ही ऐड करना होता है और बाकी और भी कोई चीज़ इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ही टेस्टी लगता है ये। और ये भी मेरे बच्चों को बहुत ही पसंद है, मैं अक्सर ये लेकर आती हूँ। और ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी इसलिए मुझे जाना पड़ा बाहर लेने के लिए। और ये मैंने लिया है आंवला juice. अभी ये जब से कोरोना वायरस का ख़तरा बढ़ा है तब से आंवला juice मैं रेगुलर कंटिन्यू हम मेरी पूरी फैमिली पी रही है और ये बहुत ही ज़रूरी हो गया है। जैसे नींबू पानी हम पी रहे हैं, गर्म पानी में नींबू निचोड़ के हम पी रहे हैं, वैसे ही आंवला juice भी बहुत ही ज़रूरी है। और ये मैंने लिया है गिलोय का रस, ये भी बहुत ज़रूरी है। अभी तो फ़िलहाल जब तक कोरोना है तब तक ये हमें लेना ही चाहिए। अब वैसे भी अगर आपको बुखार होता है बहुत ज़्यादा तो ये गिलोय का रस अगर बीस एम एल ले लेते हैं ना, हल्का पानी गर्म मिला के, तो आपको बहुत ही फ़ायदा करता है और बुखार जड़ से उतर जाता है। और ये लिया है मैंने च्यवनप्राश, पतंजलि का च्यवनप्राश दूसरा वाला नहीं था इसलिए मैंने वो डाबर का लिया। और बाल बहुत झड़ रहे हैं यार, बहुत ज़्यादा बाल झड़ रहे हैं, इसलिए मैंने ये, मेरी एक फ्रेंड ने मुझे सजेस्ट किया कि इंदुलेखा लगा के एक बार ट्राई करो, तो ये मैंने शैम्पू भी लिया इंदुलेखा। और ये शैम्पू भी बहुत महंगी है यार, चार सौ कुछ रुपए की ये शैम्पू है।
और ये ऑयल दोनों मैंने लिया है। देखते हैं ट्राई करके, अगर मुझे कुछ लगा फ़र्क अच्छा लगा, अगर फ़ायदा हुआ तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। तो अब और मैंने लिया है ये साफ़ी, हमदर्द का साफ़ी लिया है मैंने। ये मुझे बहुत पसंद है और मैं रेगुलर ये लेती हूँ। इससे क्या ब्लड प्योरीफाई बहुत अच्छे से हो जाता है, अच्छे से बॉडी को डिटॉक्स करता है। और ये मैंने लिया है बादाम मिक्स, ये एमटीआर का है और ये पाँच रुपये का पैकेट मिलता है और इससे कुल्फ़ी बहुत अच्छे से बनती है और ये दूध में मिलाकर बिल्कुल शेक जैसा तैयार हो जाता है। तो मैं इसका वीडियो भी आपको बनाकर ज़रूर बताऊंगी। और ये मैंने बहुत सारे लिए हैं चॉकलेट, और भी चॉकलेट है, मैं इतना ही आपको दिखा रही हूँ। मैं ओवरलोडेड चॉकलेट केक बनाने वाली हूँ, उसमें ये सारे चॉकलेट मैं यूज़ करूँगी और उसका वीडियो भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी कि कैसा मैं केक बनाने वाली हूँ। तो इसलिए मैंने ये चॉकलेट लिया हुआ है और और भी बहुत सारे चॉकलेट लिए। ये देखिए मैंने एक और लाकर दिखा दिया, ये सारे चॉकलेट के साथ एक बनाने वाली हूँ। और ये मैं आज अपने घर का एक कोना आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। और ये कोना है बालकनी, यहाँ मुझे बैठना बहुत ही पसंद है। सुबह में अगर मुझे उठने के बाद सबसे पहला काम जो मैं ये करती हूँ, गर्म पानी पीती हूँ। और यहाँ आकर मैं बैठ के और फिर गर्म पानी पीती हूँ, उसके बाद ही मैं अपना कोई भी काम शुरू करती हूँ। मुझे ये पेड़ पौधों के साथ बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम नेचर से जुड़ा हुआ। सबको अपने घर में अगर थोड़ी सी भी जगह है तो ऐसे फूल पत्तियाँ ज़रूर लगानी चाहिए, बहुत अच्छा लगता है, एकदम आँखों को सुकून मिलता है और एकदम हरा हरा ऐसे देख के मन खुश हो जाता है। कोई भी टेंशन हो अगर मैं यहाँ आ जाऊँ ना तो सच में पूरी टेंशन ख़त्म हो जाती है। और ये देखिए मैंने लगाया हुआ है मनी प्लांट और ये मैंने तुलसी का पौधा लगाया हुआ है, मैंने दो दो लगाया हुआ है। और ये ये जो पत्ते जो दिख रहे हैं कलरफुल वाली, ये पत्ते मुझे बहुत ही पसंद है और देखने में बहुत अच्छे लगते हैं और जल्दी से हो जाते हैं, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। और ये भी बहुत सारे सोप फ्लावर्स हैं। और ये देखिए ये मैंने एक ऊपर भी लगाया हुआ है और एक नीचे भी लगाया हुआ है और ये बहुत अच्छे लगते हैं। इसे कलर देखिए बहुत अच्छे लगते हैं, कितने हरे भरे हो गए। अभी बारिश का मौसम है ना, तो बिना पानी के भी बालकनी में इतनी पानी आ जाती है, अलग से नहीं भी डाले ना तो भी चलता है और बहुत अच्छे से ये सारे पौधों को पानी मिल जाता है। और ये देखिए मैंने इतने सारे लगा कर रखे हुए हैं। और ये मनी प्लांट बहुत अच्छे से मेरे हस्बैंड ने ये बनाया है, उन्हें बहुत शौक़ है पेड़ पौधों लगाने का। और ये देखिए नारियल की खुज्जी में एक डंडे में लपेट कर और अच्छे से इसे बनाया हुआ है, ये देखिए। और मनी प्लांट को राउंड राउंड उसमें घुमा दिए हैं। और ये मैंने लगाया है गिलोय, जो आप साइड में कोने में देख पा रहे होंगे। और ये देखिए ये ग्रिल के ऊपर ही अच्छे से वो लग रहा है, पत्ते निकल रहे हैं। तो गिलोय तो अभी बहुत ही ज़रूरी है। और ये सारे क्रिसमस ट्री हैं, मैंने दो बड़े बड़े क्रिसमस ट्री लगा रखे हैं, ये देखिए।
और ये क्रिसमस में, और ये जो आप घास के जैसे देख रहे हैं ना, ये वाली, ये है लेमन ग्रास। अगर आपने चाय में इसे डाली ना तो चाय का टेस्ट इतना अमेजिंग हो जाता है। मैंने एक वीडियो भी शेयर किया हुआ है, उसका लिंक मैं डाल दूँगी डिस्क्रिप्शन में, आप ज़रूर चेक कीजिए। और दूध वाली चाय में भी आप ये लेमन ग्रास डालकर बना सकते हैं। और ये देखिए मैंने रोज़ लगाए हुए हैं, ये मैंने दो कलर के लगाया है, एक है डार्क रेड कलर है और दूसरा मैंने लगाया है ऑरेंज कलर। ये देखिए खिला हुआ था, अभी मुरझा गया है ये। और ये एक बार खिलते हैं तो 10 से 15 दिन तक ये रहते हैं और ख़राब नहीं होते। वो ये रेड वाले तो और भी ज़्यादा दिन तक चलते हैं, बिल्कुल फ्रेश फ्रेश दिखता है। और ये देखिए ये पत्ते बिल्कुल प्लास्टिक के पत्तों जैसे दिखते हैं, ये दिख रहे हैं ना प्लास्टिक जैसे, और बहुत ही अच्छा दिखता है। ये जल्दी से मुरझाते नहीं ये पत्ते इसके। और ये दूसरा मैंने लगाया, इसमें वाइट वाइट ऐसे छोटे छोटे से फ्लावर आते हैं, ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना। और अभी बारिश की मौसम की वजह से ये बहुत अच्छे हो गए, इतनी ग्रीन ग्रीन हो गई है पूरी सारे पत्ते। ये देखिए आपको ये मेरा पहला ब्लॉग कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए, ऑल पे करके ज़रूर क्लिक कीजिएगा। और ये देखिए मैंने दीवार में ही ऐसे बड़े-बड़े गमले लगा रखे हैं और उसमें भी मैंने ऐसे छोटे-छोटे शो पीस लगा रखे हैं। और ये देखिए हवा इतनी अच्छी आ रही है बालकनी में अभी। ये देखिए ये गुड लक ट्री है, ये सब बोलते हैं अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए, तो अगर कहीं आसपास आपको गुड लक ट्री मिले तो आप भी ज़रूर लगाइए। और ये रहा मेरा बालकनी, पतला है पर थोड़ा लंबा है और अच्छा दिखता है ये फूल पौधे लगाने की वजह से। तो और यहाँ से मेरा ये किचन है, ये आप देख पा रहे होंगे, ये देखिए। और बस ये रही मेरी बालकनी जहाँ मैं सबसे ज़्यादा टाइम बिताती हूँ और बालकनी से ही जुड़ा हुआ है मेरा बेडरूम।
फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे करके ज़रूर क्लिक कीजिएगा मेरी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए। और वीकली एक ब्लॉग ज़रूर आएगा, आप ज़रूर देखिएगा। और मेरे कुकिंग के वीडियोस भी आते रहेंगे, आप उन्हें ज़रूर देखिए। और रेगुलर वीडियोस देखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना पड़ेगा। तो ऐसे easy, unique और इंटरेस्टिंग वीडियो और रेसिपीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे gokul kitchen को। So thanks for watching, bye bye, thank you.